नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको सपने में ये चीज़ दिखती है कि आपको कोई पैसा दे रहा है या फिर आपसे कोई पैसा ले रहा है, आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं पैसे से संबंधित जानकारी। बहुत ज़्यादा खास है, बहुत लोग अक्सर लोग देखते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपसे सबसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सबसे जय हो माता महाकाल का माई, जय हो भोलेनाथ जी, जय हो दुर्गा मैया और जय हो सियापति रामचंद्र जी, जय हो पवन पुत्र हनुमान जी, जय हो बजरंगबली और जय हो सभी देवी देवताओं की, सबकी जय करना चाहेंगे। अब हम आपको बताते हैं, देखिए, अगर आपको सपने में कोई पैसा देता है, इसका मतलब है कि आपको आने वाले भविष्य में या आने वाले समय में आपको नुकसान होने वाला है। सपने में पैसा देने का मतलब मतलब कोई आपको पैसा दे तो ये आपके लिए अशुभ है, लेकिन अगर आप किसी दूसरे को पैसा देते हैं तो ये आपके लिए शुभ है। ठीक है, हम लोगों के जो प्रैक्टिकल लाइफ में, जो वास्तविक जीवन में होता है, उससे इस सपने को थोड़ा उल्टा माना जाता है। देखिए, जैसे मान लीजिए आपने कोई काम किया, बहुत बड़ा काम किया, चार पांच लोग मिलके आपने काम किया, उस काम में कुछ अर्निंग हुई, उस उस अर्निंग को होने से पहले अगर आपको सपने में ऐसा लगता है, मतलब आपने सपने में ऐसा देखा कि उस पैसे का बंटवारा हो गया, सबको पैसे मिल गए, आपको भी पैसे मिल गए, तो ये आपके लिए अशुभ है। लेकिन लेकिन अगर आपने ये देखा कि पैसे का बंटवारा हो गया और आपको पैसे नहीं मिले, तो इसका मतलब है कि वो काम जो आप करने जा रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। इस प्रकार से आपके लिए ये सपना बिल्कुल शुभ और अशुभ के तौर पे आ, आप इसको समझ सकते हैं। आपके लिए शुभ भी है, अशुभ भी है। सपने में पैसा लेने देने का जो भी प्रोसेस है वो हमने आपको बता दिया। जैसे मान लीजिए आप सपने में जा रहे हैं, आपकी जेब से या आपके हाथ से पैसा गिर गया, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आप किसी को पैसा देते हैं, पैसा आपके हाथ से गिर गया या छूट गया, ये भी आपके लिए शुभ है। लेकिन इसी के साथ अगर आप सपने में जा रहे हैं और आपने सपने में देखा कि आपको रास्ते में जाते हुए पैसा मिल गया, पैसा मिलना ये आपके लिए अशुभ हो गया। इसका मतलब है कि आने वाले वर्तमान में वो आ, आने वाले समय में आपके लिए कुछ अनहोनी या आपके लिए कुछ अशुभ संकेत आने वाले हैं। ठीक है, इसी के साथ मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबसे फिर से हाथ जोड़ के विनती करना चाहेंगे कि जिन लोगों ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए। हम लोगों को फेसबुक पे भी फॉलो कर लीजिए। इसी के साथ हम सबसे कहना चाहेंगे, जय हो महाकाल का माई, जय हो भोलेनाथ जी और जय हो सभी देवी देवताओं की जय हो।